पांसो वर्सों से जिस राम मंदिर के इंतजार में सभी लोग अपनी आखे बिछाय थे, अब वोर समागत दो गया बंदर दिन के अंदर राम मंदिर की नियू बनायजाने का कारी प्रागम करने के लिए मिलजापूर वजोस पूर से पत्तरों को लाने का कारी भी शुरू कर दिया जाएगा माना जारा कि 11 मार्ज को पढ़ने वाले महाशिवरात्री पर सुम मोहरत रखा रह सकता है राम मंदिन न्यू बनाय जाने की जानकारी देती हुए राम मंदिर ट्रस्ट के खोशार जच कोविन देउजी गीदी ने बताया कि अभी हम लोगों ने वाप पर जो खुडाई की है इस खुडाई को लेकर नीचे की और उप्लोगी जमीन हम लोगों को मिली है या उपरी सेटर से अच्छी मिट्टी नीचे की सतावर टापकी है खुडाई का कारी लगबफ पूरा हो चुका है कुछ हस्तानों से जो मिट्टी हटाई जानी है उसका कारी खियानी के बाद लगबफ 15 दिन के अंदर नीग भने का कारी प्रादम कर दिया जाएगा बगवान सिर्याम के मंदिर निर्मार के लिए पूरा देश उपसुक है और हम लोग भी इसके लिए कतिबद है और पूरा न्यास सभी कश्ययोग लेकर इस कारी को कदम है वाई मंदे निर्मार के लिए तैयार की यदारानाय नियु में लगने वाले पत्रों को लेकर जानकारी दीए कि इसमें मर्ज्चापूर के पत्रों वगर्दय प्त्रों का भी प्रयोक कि आजाएगा जिसके नियुकिस लिए oc कुछ स्थान दिया जाएगा वहां के किसी भी देवी देवता का यदि विग्रह की पूजा होती रही है और मंदिर को उतारना पड़ा है तो उसकी पूजा भी बाकाइदा चलती रहेगी कुछ विग्रह ऐसे भी हो सकते हैं कि जिनकी पूजा वर्सों तक नहीं हुई है उनको भी स्थान में संमान के साथ दिराजमान किया जाएगा अभी क्याचल वायफ मंदिननिनमाण को लिखा के हैं अभी हम लोगों ने वहां पर जो खुदाई की है इस खुदाई को नीचे की जो जमीन हुम लोगों को मिली है वो उपर की मित्टी की अपेक्शा बहुत अच्छ मिट्री नीचे मिली है और इसलिए हम लोगों का विश्वार भी बढ़ गया है अब इसके उपर सीधे सीधे थोड़ी सी और खुदाई कदाचित इन लोगों को लगा कही करने आवस्षिक है तो वहां पर की जाएगी और फिर भरने का काम आरम हो जाएगा पंद्रे दिन के भीतर कितने पर्षंट हो चुकी है लगब पूरी हो चुकी है एक दो परसेंट बाकी होगी तो यह लोग उस्थान को देख लेंगे कौन से त्रक से लाए जाएंगे पर्थरिया प्रेंट से ने ट्रक से आएंगे